अब हलो सुटुटेंट वेलकम बैक आप मैं चैनल जेकाइस भी सेवल इंजरींग तो आज जो हम पढ़ने जा रहे वह सर्वें के बारे में पढ़ने जा रहे हैं तो सर्विंग क्या होता है बाइस सर्विंग होता है डिटर्माइन गाफ रलेट्व पॉजिशन अन दा सर्फ है इस पॉजिशन से क्यिसस्ट पर कोई पॉईंट है मालों और यह एक पॉइंट है इस पॉइंट को वन नाम देता हूं यह कितनके पोजिंग पोजिशन पे हैं या यह एक रफ्ण हमाँसके नीचे क्लिसको चाहरा बीडिश को चलोरदला साया है जा जनल मालूं करना प्ल कुछ ऐब पीड़ेकर मालूम उससे कोई नहीं पॉयंट का मॉलूम करने को ही सर्वे कहा जाता है अब सर्वे के अंदर जो हम आपको पुढ़ाने जा रहे है वह OD्ब्जेक्टिब किसे कहते हैं तो भाई objective मतलब to prepare objective of survey मतलब क्या होता है to prepare plan and maps plan या map बनाने का man objective होता survey करना plan आपको पता है जैसे कि हम किसी भी मकान का मलान मनाते हैं तो map तो आपको पता ही पता है जनाब उसके बार relative position of point मैंने आप की बता है कि एक की position तो आपको पता है अब दूसरी की position को जानना उसको कहता है relative position of point निकालने का man aim है objective है ले ओट बनाना relative quantities मतलब क्या हुआ कि कहीं पर किसे area का quantity निकालना जैसे area या किसी भी volume निकालना किसी भी soil mass का यह भी हम survey में करते हैं और इसके अंदर serving के अंदर हम angle measurement भी करते है horizontal angle और vertical angle भी निकालते है जनाब अब vertical angle जो है इसमें हम angle of elevation और angle of depression भी निकालते हैं अगर आपको angle of elevation नहीं पता है तो माल लो यह एक building है जनाब तो building के उपर यहाँ पर खड़ा हूं मैं और यह कोई point है इस point को देख रहा हूं और यह horizontal है यह जो line है जहां पर मैं देख रहा था वो line इस horizontal के साथ जो angle बनाता है उस angle को कहते है angle of elevation तो यह angle बन गया angle of elevation उसी तरह से अगर इस point में खड़ा हूं और नीचे देख रहा हूं किसी चीज को मनलब इस चीज को देख रहा हूं तो जो angle यह line जो है इस horizontal के साथ जो angle इस अंगलसा उस अंगल को कहते है angle of depression तो यह angle of depression और यह angle of elevation भी हम सर्वेय में जानते हैं और सरवेय में जाधा तर जो एंगल समनिकालते हैं वह ताढ़ा रेडियन नेन निकालते यह basic unit जो इसका होता है वह रेडियन होता है degree में भी निकाल सकते है जनाब बट बेसिक रिय एक बनियादी यूनिट तो डिडियंग जो है अगर डिग्री में बोले तो कैसे ओगा 180 पाई को करना होता है तो डिग्री में आ जाएगा अभी तक हमने जो पढ़ा है वह एम आफ सर्वेंग पढ़ा है अब हम क्लासिफिकेशन आफ सर्वेंग पढ़ेंगे effect of curvature को consider करते हैं हम considered करते हैं effect of curvature of earth को हम यह मानते हैं कि earth का जो curvature है वो होना बहुत जरूरी है otherwise हम survey नहीं करते हैं तो इसके आगे जो दूसरा point है area जो है उस area का less than 195.5 sq km होना चाहिए अगर उससे ज्यादा कहीं पर area जो है किसी भी area में हम survey कर रहे हैं तो वहां पर plant survey नहीं इस्तेमाल करेंगे हम geodatric survey करेंगे जैसे मैंने कहा यहां पर area जो है greater than equal to 195.5 sq km हो तो वहां geodatric survey इस्तेमाल करते हैं अब it is done for local survey इस्तेमा के लिए इस्तेमाल करते है प्लान survey में geodatric survey जो है वह survey आफ इंडिया जो अब भी कर इसको survey करती है तो वह geodatric survey करती है बड़ जब हम जैसे बंदे कहीं survey करेंगे तो हम plan survey ही करेंगी geodatric survey नहीं करेंगे तो समझ में आया कुछ अब plan survey के अंदर जो एक triangle होती उसको कहते है plan ड्राइंगलोमेटर तो जो इस्तेमाल किया जाता है जिया डिटी सर्वेइ में वह से फारिकल ट्राइंगलोमेटर इस्तेमाल की जाती है अब यह तक आपने और अधर और यहां पर सorrow सब्सक्राइड में राइट सब्सक्राइड में इसे लेफट साइड में Bwest है और ये जो अक्सार को इ改ot एक्सिष कहते हैं क्योंकि एकवेटर के ऊपर है और यह जो ऊपर से नीचे की तरफ है यह polar axis Mongled equip editorial access humbledound 27 56.75 Km इसकी लेंग hope होती है और जो यह polar access होती कम होती है कितनी होती है 127. trans about 80 km होती है इससे यह पता चलता है कि जो polar access और लेस एकिस है बात कितना 42.95 km अगर आपको याद नहीं रहे तो याद रखना कि एफरोक्स 43 किलोमेटर कम होती है एक चीज़ आपको बहुत चीज़ें यह चीज़ें इस्तिमाल करने इंपॉर्टन पॉइंट है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं डायमेटर आप अर्थ प्रैक्टिकली परपस के लिए हम जो डायमेटर मानते यह है आर्थ यह वह हम हम 127-40 किलोमेटर बहनते हैं क्योंकि अकुम्ति क्लीक्टिक से देखा जाये तो वो ज्यादा है अगर हम देखा जाए पॉलर से तो ज्यादा इसलिए डायमेटर जैवे हम274 किलोमेटर लिया जाता है तो रिडियस उसका फोगा सुस्ति 370 किलोमेट अब इसके आगे जो मैं है आपके concept बूलना चाहता हूं polar axis जो लहसता है नहीं अपने समझ लिया बड़ लिप्टिसिटी अपने नहीं पड़ा यह उसके अधर होगा यह है उसके बड़ने मंश्याल ऑन जाने के लिए अपके फोडिटारी अक्सेश है उसके पोलर एक्सेश है तो बी माइनस जो फोट्यू प्यूंड़ नाइंती हो और नीचे भी हमने इक लेड़ेकलण है तो यह आगया है अपर ऑक्स पॉंट थर्टी फोर तो एलेक्रिसिटी जो है वो तक्रिबन 0.34% है अब आप समझ गए होंगे पोलर एक्सेस जो एक्रिटर एक्सेस से 42.95 किलो मिटर ओलेक्रिसिटी जो है 0.34% है इसके आगे जो इंपॉर्टन पॉइंट है मैं जो आपको पताना चाहता हूं वो यह है कि आप मालनों यह एर्थ का करवेचा है और नीचे जो एक्सिट्रेट जो है लाइन है अगर हम यह जो है इसको हम आर्क मानता है नीचे जो है यह एक काड मानता है किसी बी सर्कल का तो माना जाता है जो यह काड है वह 18.2 किलो मेटर अगर इसकी लेंथ है किलो मीटर समझ लो किलो मीटर इसमें बॉन सेंटिमेutr स्यादा होगा इसी लिए हम हम प्लैन सर्वे में प्लैन सर्वे में हम कर वेटर को एंड सियाद में करते हैं जो हमेशा कर वेठर को संजाना चाहता हम कि एक होता है ॉत्या स्टारेइकल ट्रियंगल अगर आपको स्टारेइकल के बारे में समझना है तो यह जो आपके सामने song लिखका्षिणा सिपार के ट्रियंगल लिए ना होगा तो महलोग ये जो रेड्ट से मैं लाइने दी है ये जो है ये एक अर्थ एख और तको मैं तीन great circles पास कराऊंगा great circle मतलब जो भी इतको center line से पास होंगे तो एग गर इस great circle यह वाले great circle है ऐसे और दूसरा great circle जो ऐसे center से पास होगा दो great circle तीसरा जो है वह ऐसे मैं करोंगा समझ में आया कुछ अगर एक बाल पकड़ोगे तो बाल को पहले ऐसे काटोगे ऐसे करके फिर ऐसे करके काटोगे पहले बाल को ऐसे काटोगे तो मालो एक ग्रेट सरकल है फिर काटोगे यह उसके उपर एक सरकल बना दो बाल के उपर ऐसे सरकल तो बन जाएगा एक सरकल फिर उसी बाल के उपर ऐसे एक सरकल बना दो तो बन जाएगा दूसरा सरकल पैंसे आप बना सकते हो जनाब फिर तीसरा सरकल जो वह ऐसे बनाना होगा ओरिजेंटली बोले तो होरिजेंटली यह वर्टिकली वाला सरकल है यह वर्टिकली बट ऐसे और यह तीसरा वाला जो सरक्राइब ग्रेट सरक्राइब आप बनाने के बाद आप जब इस लाइन को ऐसे और ऐसे करके जुड़ा होगे तो यह एक ट्राइंगल जैसा बन जाता है तो इसको हम सिफारिकल ट्राइंगल कहते हैं अब आपको समझ गया और यह प्लैंड ट्राइंगल तो जो है इसका अंगल अगर थीटा वन थीटा टूथी रठी होगा तो 180 होगा और प्लैंड जो ट्राइंगल होती है इसका एरिया जो होता 190.5 स्टेर किलोमेटर माना जाता है और यहां तक हम खुद सर्वर करते हैं बड़ इसके बात जो सर् ट्राइंगल को देखूं तो यह थीटा 1 डैस थीटा 2 डैस थीटा 3 डैस जो है इन तेनों को अगर सम करूं तो किसके बराबर होगा वह मान लो कई एसके बराबर होगा तो एसके हैं अभी आप समझ जाओगे सिफैरिकल एक्सिस जो है उसको ई से डिनोट करते हैं वह आता है जीरो डिगरी जीरो मिनट वन सेगेंड इससे यह पता चलता है कि जो यह सफैरिकल ट्राइंगल है और जो प्लैंट ट्राइंगल है इनके बीच में जो डिफरेंस है वह सिर्फ वन सेगेंड का है मतलब कि यह जो एस है यह 180 डिगरी और जीरो मिनट और वन सेगेंड के बराबर है एस तो मैंने कहा था कि सम आफ जो तीन एंगल और एस के बराबर आपने कहा था कि एस क्या होता सर्थ यही होता 180 डिगरी जो सम आफ एंगल होते हैं इस ट्राइंगल के और बराबर होता एसके आगे आपको याद रखना चाहिए कि रेडियस अफ और जो होता है यह कहीं पर इस्तिमाल किया जा सकता है कुछ प्रॉपर्टी जो है ट्राइंगल की नीचे दी गई हैं तो यह आपको पॉल्म होना चाहिए सफेरिकर ट्राइंगल के पहले बताया गया है कि सम आफ ती आपको पकड़ना अगर होगा इन तीन में एंगल में से कोई एक एंगला को पकड़ोगे वह नाट गरेटे दर वानेड़ेटी हो सकता है इसके आगे सम आफ एनी टू साइड अगर दो साइड़ों का सम आप करोगे किसी भी स्परिकर ट्राइंगल का वह लैस दना एक्वल तो यह तीन साइड है ट्राइंगल की तो दो का सम करोगे वह तीसरे के बराबर यहां उसे कम हो सकता है तो नीचे एक्जम्पल भी दिया है आप उनसे समय सकते हो यहां तक आपने अपने तक बहुत सारे बेसिक अपड़े हैं बड़ आप क्लासिफिकेशन अफ सर्वे भी की एक्षटर बे नहीं होती है अगे बेस्ट आने जरा फि之前 का नेचर कैसा क्या फिल्el जो है वह तोड़ा सा है सडयंट जाना और वहां की टोपोग्राफिक मनलब सर्फेस का व्यूव सर्फेस का व्यूव को देखना जाचना एनलाइज करना उसे को कहते हैं टोफिग्राफिकल सर्वे यह नेचरल वाले चीज़ों या और मैनमेड वाले उब्जेक्ट उनके उपर भी किया जा सकता है और और स्ट्रक्चर जैसे ब्यूलिंग डैम हो सकती है यह कोई रिजर्वाइर हो सकता है तो उसकी सर्वे हम कर सकते हैं तो टोफिग्राफिकल सर्वे हो गया बर मॉन्टैन औ ग्राफिकल सर्वे के अंदर जो टोफ शीर्स इस्तिमाल की जाती है उसके अंदर जो स्केल्स होता है वह यह देखिए कितना होता है वान इस्टू फायव थोजेंड बट दो हुजार पांच से पहले यह एक नोट है जो आपको समझना होगा तब इस्तिमाल किया जाता था 1400 से लेकर 1500 तर अब आपने यहां तक टोपग्राफिकल सर्वे समझ लिया जो पटवारी होते हैं वो जो सर्वे करते हैं ज्यादातर काडिस्ट्रिया सर्वे ही करते हैं वो जो किसी की जमीन जो होती है जो बॉंडरी है तो कहते हैं यह आपकी लेगल बॉंडरी है यह मेरी लेगल बॉंडरी है उसके बारे में जो सर्वे कहते हैं उसे कहते हैं काडिस कितना 32 का होता है सोला बट मान लो अगर आपको याद नहीं रोगा तो 33 का हाफ थोड़ा बहुत कर लो तो सोला जह वो आएगा नहीं बट सोला लिंक्स के होते हैं एक याद करने की ट्रिक बताई थी मैंने तो एस्टापलिष्ट बांडडरी आफ प्रोपर्टी आपने समझ लिए व ऐकाब सीटी सहभेका क्यों की जाती के सीथी में इस लिए कि जाती है क्योंकि उस्टी में अगर आपने construction of sewers line लगानी होगी यहां पाइप लानी होगी तो city survey करते हैं यहां तक आपने topographical के तीनों survey देख से तीनों survey आपने land survey के तीनों चीजें पढ़ी है topographical cadastrial or city survey बट अब astronomical survey हम पढ़ेंगे astromical survey के अंदर क्या हम पढ़ते हैं कि जो earth surface के उपर किसी भी point के position जो है उसको मौलुम करना ही astromical survey के अंदर आता है इसके अंदर हम latitude और latitude के बारे में पढ़ते हैं जो longitude कि स्टेट के से निकलती है तो उसके बारे में हम पढ़ते हैं यह हम उतना नहीं करते हैं अब hydrographical marine survey जो है इसको bathymetric survey बहुत important survey है इसको कभी-कभी sonning survey भी कहते हैं तो hydrographical marine survey क्यों कहते हैं जो survey है इसमें दोटा इसमें ज्यादा तर इसलिए यह करते हैं यह survey क्योंकि आपको किसी भी water bodies की क्या निकालना है उसकी depth निकालनी है तो river का अगर हमने depth मौलूम करनी है तो एक instrument इसमाल आता है इसमें जिसको कहते हैं welding sonding machine उससे हम river की shallow depth को मौलूम करते हैं क्योंकि आपको पता है river उतना depth उसकी नहीं होती शलो ही उसकी depth होती है depth मतलब height कितनी है वो कितना गहरा है जनाब अगर हम समंदर में जाएं तो उसकी depth बहुत ज्यादा होती है आपको पता है pacific ocean जो वहां पर एक marine ट्रंच है वो दुनिया का सबसे बड़ा ट्रंच गहरा ट्रंच है तो उसका अगर हमने उसकी depth को मौलूम करना है तो वह हम welding sonding machine से नहीं बलकि fantometer से इस्तेमाल करते हैं तो high depth मौलूम करें जैसे समंदर के अंदर fantometer इस्तेमाल किया जाता है अब जो hydrographical survey है इसके अंदर क्या सिर्फ हम depth ही मौलूम करते हैं नहीं हम वहां की velocity मौलूम करते हैं कि किसी ऑटर बोड़ी के अंदर velocity कितनी है यह बहुता है यह किसी किया जाता है इंस्ट्रूमिट है उसका नाम है प्राइस मिट्र उससे इस्तिमाल करते हैं अब जो है सोंडिंग सेक्स्टेंट सोंडिंग सेक्स्टेंट जो है एक ऐसे इंस्ट्रूमिट है जिसमें हम किसी भी वाटर बॉंडेज के एंगल्स को मैजर करते हैं टेरिविकल सर्वे को सोहनिंग सावेइज भी कहते हैं मुझामेद है आपको समझागी हो अब जो है बेस्ट अन अम के उपर जो सर्वेंग आती है उस मोह बीडिवाइज है इसमें सबसे पहला पार जो हता है इंजिन्जिंग सर्वेज़र हम करते हैं इसमें हम कूंसा वह थार्ड आफ सर्वे बाद में इस्तिमाल करेंगे उसको रेनैंसर सर्वे होती है एक गिसम सरवے पर मिलें मेरिमरी सर्वे पिर UK एक मिल्लें मेरिया लिर्ड कि जाती है एंजिनिंग सर्वें हम को पता है पही पर माइन्ट हैं जिसे कांग कहते हैं कोई मिनरल न कलना कोड्र न इकलना तो तो यह वहां पर सथारी के जाते हैं तो यह को इता को मौलूम करना कि यहां पर है वहां पर जो है जॉलिजिकल सर्वे करते हैं जब भी कभी का यह टनल निकलता है तो उस टनल के लिए वहां पर एक जॉलिजिस्ट को बलाया जाता है क्योंकि वहां पर जॉलिजिकल सर्वे करें एक इंजिनर को भी बलाया जाता है बर जॉलिज चीजे जो है उनके बारे में जो structure है उनके बारे में मौलूम करते हैं के information और यह ज्यादा तरह history बनते करते हैं अब जो है most important हमारे लिए है instrument based survey है तो GPS survey GPS survey जो है इसका EDM survey भी कहते हैं और total station survey भी कहते हैं क्योंकि हम इसमें total station इस्तिमाल करते हैं और के तो उसके बाद जो है चैन सर्वे चैन सर्वे में आपको पता हॉरीजुन्त लिजाउ डिस्टेंस में आजदर कर सकते हैं वह और टिकLर 2 भी आपको मैज़र करना यह वह कर सकते हैं कंपास सर्वे यह तो आपको आहम पता है जब आप इस्तिमाद करते थे विदिन डुपलम आपका हम यह कहीं पर डिगरी के दोरान तो कंपास सर्वे जो हॉरिजंटल एंगल वहां पर मैजर करते थे जिसको हम बेरिंग भी कहते हैं लड़ेब हों आप लिए शुमारि है उसके बाद ठ्रॉडॅा ऑसलिते उसके आपको पाद प्लांटेबल सर्वेंग। प्लाइन टेबल सर्वेंग हम किसी न सब्सक्रस को आपृबलम आप यह जाध YOUR करते हैं और यह क्षिया है और करते कि उसके बाद टेक्योमेटरी सर्वे में उसी तरह से जिस तरह से थियोडर लाइट में होरिजन्टल और वर्टिकल एंगल्स देखते हैं बट यहां पर जो है फॉर्मिला भी बिस्तिमाल किया जाना करते हैं बाद में और उसके बाद photographical survey, photographical survey में aerial server, triastrial survey होता है, aerial survey क्या होती है, यह जहां पर हम जा नहीं सकते हैं, तो हम वहां पर drone या कोई helicopter के थरो हम जाते हैं उस area में, और वहां पर उस area के photos कहींचते हैं, और जो photos कहींचते हैं, उस area क्या, वो कैसे होने चाहिए, तो जी आगे देखा गया है, यह एक इसम की photos है, मालों यह एक click है photo का, और यह दूसरा click है photo का, यह blue से दिया गया है, एक click, और red से दूसरा click है, तो यह जो है longitudinal, ऐसे longitudinal overlap, जो 60% long longitudinal overlap करना चाहिए, photo ठीक है, और जब side wise जो है, वो 30% overlap करना चाहिए, यह आपके दिमाग में जरूरी है, कि हम जब area survey करते है, मुझे अमेद है कि आप यहां तक समझ गयोंगे, thank you very much for my, for watching my video, समझना बहुत जरूरी है,